हेलो एवरीवन, चलिए बात करते हैं कि कल का मार्केट किस प्रकार रह सकता है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं बैंक निफ्टी इंडेक्स के बारे में। बैंक निफ्टी इंडेक्स का मैंने 15 मिनट का चार्ट लगा रखा है और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बैंक निफ्टी इंडेक्स की आज जो ओपनिंग हुई थी इस लेवल के आसपास हुई थी। और कल के वीडियो में दोस्तों मैंने एक रेंज आपको बनाकर दी थी जो कि डाउन साइड में 44,262 के आसपास थी और ऊपर की साइड में ये रेंज 44,481 के आसपास थी। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आज के Trading session में बैंक निफ्टी इंडेक्स ने इसी रेंज में ट्रेड किया है, ना तो इसका ब्रेकडाउन हुआ है ना ही इसका ब्रेकआउट हुआ। तो कल की Trading session के लिए भी दोस्तों ये रेंज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि दो दिनों से मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट हो रहा है, तो ये एक अच्छा साइन है कल के लिए। अगर कल ब्रेकडाउन होता है या ब्रेकआउट होता है तो एक बड़ा मूवमेंट भी बैंक निफ्टी इंडेक्स में देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों जब भी कोई कंसोलिडेशन फेज आता है उसका ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट होता है तो उसमें हमें बड़ा ट्रेड देखने को मिलता है, बड़ा मूवमेंट देखने को मिलता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छा कंसोलिडेशन है। बैंक निफ्टी इंडेक्स ने यहाँ पर बहुत ही अच्छी रेंज बना रखी है, तो इस रेंज का जिस साइड भी ब्रेकआउट होगा उस साइड दोस्तों हम ट्रेड को प्लान करने वाले हैं। अगर ये रेंज ऊपर की तरफ टूटती है यानी इसका ब्रेकआउट होता है तो यहाँ पर दोस्तों हम कॉल साइड में ट्रेड को प्लान करेंगे। और कॉल साइड में दोस्तों मैंने कल की वीडियो में भी आपको बताया था कि यहाँ पर तीन लेवल हम ध्यान में रखेंगे। पहला लेवल हमारे लिए रहने वाला है 44,620 का लेवल, इसके ऊपर निकलेगा तो अगला टारगेट हम प्लान करेंगे 44,760 का लेवल, इसके ऊपर निकलेगा तो अगला टारगेट हम प्लान करने वाले हैं 44,844 का लेवल। तो ये तीन लेवल कल की वीडियो में भी मैंने आपको बताए थे, ये तीन लेवल आपको ध्यान में रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। इनके आसपास आप अपना टारगेट प्लान कर सकते हैं और इनके ऊपर निकलता है तो आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के माध्यम से अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस रेंज को आपको ध्यान में रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेंज है। लेकिन दोस्तों इसके अलावा एक बात और आपको ध्यान में रखनी है, यहाँ पर अगर बैंक निफ्टी इंडेक्स इसी रेंज में ओपन होगा तो ही हमें अच्छा ट्रेड देखने को मिलेगा। अगर डायरेक्टली 100 से 150 पॉइंट ऊपर ओपन हो जाता है इस लेवल के आसपास तो दोस्तों फिर से मार्केट साइडवेज हो सकता है, उसमें हमें प्राइस सेक्शन को देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों इस रेंज में ओपन होकर अगर ऊपर की तरफ निकलेगा तो हमारी ये तीन टारगेट वैलिड होने वाले हैं। अगर डाउन साइड में निकलता है, इस रेंज को ब्रेकडाउन करता है, तो हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है वो मैंने यहाँ पर मार्क करके रखा है। ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया था जो कि दोस्तों कल के Trading session में ब्रेकआउट के माध्यम से ये लेवल ब्रेक हो चुका था। तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था, अब ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन चुका है। तो इस लेवल को दोस्तों आपको खास तौर पर ध्यान रखना है, इस लेवल के आसपास सपोर्ट देखने को मिल सकता है। ये लेवल दोस्तों आपको ध्यान में रखना है, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये लेवल है दोस्तों 44,081 से 44,145 के आसपास का ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है, इसके आसपास सपोर्ट देखने को मिल सकता है। यहाँ से अच्छी बाइंग हमें देखने को मिल सकती है। अगर ये लेवल भी ब्रेकडाउन हो जाता है तो हमारे लिए 44,000 का लेवल एक्टिवेट हो जाएगा। इसके आसपास हम अगला टारगेट प्लान कर सकते हैं और इसके नीचे आता है तो अगला टारगेट हम 43,800 के आसपास प्लान कर सकते हैं और इसके नीचे आएगा तो अगला टारगेट हम 43,600 के आसपास प्लान कर सकते हैं। ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। और डाउन साइड में दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक और इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल यहाँ पर मैंने मार्क करके रखा है। ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है, इसको भी दोस्तों आपको ध्यान में रखना है। अगर कोई बड़ा मोमेंटम आता है तो इस लेवल के आसपास भी सपोर्ट देखने को मिल सकता है। 43,400 से 43,451 का ये लेवल है, ये भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है, इसको भी दोस्तों आपको ध्यान में रखना है। तो इस प्रकार दोस्तों डाउन साइड के लिए ये तीन लेवल आपको ध्यान में रखना है। फर्स्ट लेवल ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल, इसके बाद ये 44,000 का लेवल, 43,800 का लेवल, 43,600 का लेवल, ये तीन टारगेट आपको इंट्राडे में ध्यान में रखना है। और इसके नीचे आता है तो यहाँ पर ही सपोर्ट मिल सकता है और यहाँ से हमें एक अच्छी बाइंग इंट्राडे में देखने को मिल सकती है। तो इस प्रकार दोस्तों बैंक निफ्टी इंडेक्स में अपना ट्रेड प्लान हम कर सकते हैं। अगर कोई भी बड़ा गैप डाउन या गैप अप लगेगा तो वहाँ पर दोस्तों हम प्राइस सेक्शन को फॉलो करेंगे, किस प्रकार का प्राइस सेक्शन बन रहा है उसके अकॉर्डिंग हम अपना ट्रेड प्लान करने वाले हैं। अब हम दोस्तों बात करते हैं Nifty इंडेक्स के बारे में कि Nifty इंडेक्स को हम कल के Trading सेशन में किस प्रकार ट्रेड करने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों Nifty इंडेक्स का भी मैं 15 मिनट का चार्ट आपके सामने ओपन करता हूँ और 15 मिनट के चार्ट पर आप देखेंगे तो Nifty इंडेक्स ने भी एक शानदार रेंज बना रखी है। आज के Trading सेशन में हमें दोस्तों Nifty इंडेक्स में भी कोई बड़ा मोमेंटम देखने को नहीं मिला। Nifty इंडेक्स भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरी तरह से साइडवेज रहा है और इस तरह के साइडवेज मार्केट में ज़्यादातर ऑप्शन बायर को लॉस ही होता है। इसलिए दोस्तों हमने आज के Trading सेशन में एक ट्रेड अपडेट किया था, वो भी फिन Nifty में था। इसके अलावा दोस्तों हमने कोई भी ट्रेड ना तो टेलीग्राम पर अपडेट किया, ना ही हमने कोई ट्रेड लिया था। अब हम दोस्तों बात करते हैं इस रेंज की। तो यहाँ पर दोस्तों अप साइड में ये रेंज है 18,661 पर और डाउन साइड में दोस्तों ये रेंज है 18,576 के आसपास। तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट रेंज है। दोनों लेवल को दोस्तों आपको ध्यान में रखना है, मार्क करके रखना है। जिस साइड भी इस रेंज का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होगा उसी तरफ दोस्तों हम अपना ट्रेड प्लान करने वाले हैं। अगर ये रेंज ऊपर की तरफ टूटती है, इसका ब्रेकआउट आता है, तो यहाँ पर दोस्तों कॉल साइड के लिए हम जाएंगे और कॉल साइड में दोस्तों हमारा जो फर्स्ट टारगेट रहेगा वो रहेगा 18,720 का लेवल, जो कि इंपॉर्टेंट लेवल है। और इसके ऊपर निकलता है तो अगला टारगेट हम 18,780 का लेवल ध्यान में रखेंगे और इसके ऊपर निकलेगा तो अगला टारगेट हम 18,822 के आसपास प्लान कर सकते हैं। तो अप साइड में दोस्तों ये तीन टारगेट आपको ध्यान में रखना है। कोई बड़ा मोमेंटम आता है तो इसके अलावा भी दोस्तों हम 60 से 70 पॉइंट का टारगेट इन लेवल्स के अलावा प्लान कर सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों अप साइड में ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आपको जरूर ध्यान में रखना है। डाउन साइड की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों अगर ये रेंज ब्रेकडाउन होती है तो यहाँ पर दोस्तों हम पुट साइड के लिए जा सकते हैं। और डाउन साइड में दोस्तों हमारा जो फर्स्ट टारगेट रहेगा वो रहेगा 18,058 के आसपास का लेवल, जो कि इंपॉर्टेंट लेवल है।
इस लेवल के आसपास आप यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रीवियस Trading session में क्लोजिंग आ चुकी है, तो ये इंपॉर्टेंट लेवल है। इसके आसपास तक आप अपना फर्स्ट टारगेट प्लान कर सकते हैं। इसके नीचे आएगा तो यहाँ पर अगला टारगेट हम प्लान करेंगे 18,432 के आसपास का लेवल, और इसके नीचे आता है तो यहाँ पर दोस्तों इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया मैंने यहाँ पर मार्क करके रखा है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। इसको भी दोस्तों आपको मार्क करके रखना है, इसको भी दोस्तों आपको ध्यान में रखना है। ये एरिया आप ध्यान से देख लीजिए, ये एरिया है दोस्तों 18,326 से 18,341 के आसपास का एरिया है। इसके आसपास इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, तो यहाँ पर Nifty इंडेक्स आता है तो इस लेवल के आसपास सपोर्ट देखने को मिल सकता है और यहाँ से एक अच्छी बाइंग फिर से देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों साइड के लिए पॉसिबिलिटी बन रही है, लेकिन जिस प्रकार दोस्तों यहाँ से Nifty इंडेक्स ने एक बड़ा मोमेंटम दिखाया है तो यहाँ पर हायर प्रोबेबिलिटी है कि एक करेक्शन यहाँ से देखने को मिल सकता है और इस लेवल के आसपास तक Nifty इंडेक्स आ सकता है। तो इसके लिए भी दोस्तों आपको रेडी रहना है। और यहाँ पर अगर होल्ड करके Nifty इंडेक्स ऊपर की तरफ निकलेगा तो यहाँ पर दोस्तों मैंने जो तीन टारगेट बताए हैं उनको आपको ध्यान में रखना है और अप साइड में बड़ा मोमेंटम भी हमें Nifty इंडेक्स में देखने को मिल सकता है। तो इस प्रकार दोस्तों Nifty इंडेक्स में ये इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, इनको आप जरूर ध्यान में रखिएगा। कोई भी बड़ा गैप डाउन लगेगा तो वहाँ पर दोस्तों हम प्राइस सेक्शन को देखेंगे किस प्रकार का प्राइस सेक्शन बन रहा है, उसके अकॉर्डिंग हम अपना ट्रेड प्लान करने वाले हैं। बाकी दोस्तों लाइव मार्केट में कोई भी ट्रेड अपॉर्चुनिटी बनेगी तो मैं टेलीग्राम चैनल पर भी आपको अपडेट कर दूंगा। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप फ्री में टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि इस प्रकार की वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, कीप लर्निंग।